Education पर। मेरा नाम है निशु गर्ग और एसएससी सीएचएसएल 2017 से एज अ पोस्टल असिस्टेंट मैंने वर्क किया है और करंटली मैं पोस्टेड हूँ as an ASO in CSS. दोस्तों, जैसे कि एक हमने सीरीज स्टार्ट की थी एसएससी से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है उसके रिगार्डिंग, उसी सीरीज में हमने स्टार्ट किया था कि एक गवर्नमेंट सर्वेंट को जब आप एसएससी के थ्रू सेलेक्ट हो जाते हो, फिर आप एक गवर्नमेंट सर्वेंट बन जाओगे, तब आपको गवर्नमेंट क्या-क्या फैसिलिटीज़ देगी उसके बारे में। तो पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था एलटीसी के बारे में, लीव ट्रैवल कंसेशन, कि आप जो है एलटीसी अवेल करा सकते हो, कैसे अवेल करा सकते हो, क्या फैसिलिटी एलटीसी में किस तरह की जो भी है एलिजिबिलिटी क्या है, उसका क्या क्राइटेरिया है, सब कुछ मैंने आपको बताया था। एलटीसी पर एक और फैसिलिटी होती है LEAVE ENCASHMENT की। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में बताऊंगी मैं LEAVE ENCASHMENT के बारे में। सबसे पहले हम जानते हैं LEAVE ENCASHMENT होता क्या है। LEAVE ENCASHMENT का मतलब है कि आप अपनी लीव सरेंडर करके उसकी जगह आप एक अमाउंट होता है, उसकी LEAVE ENCASHMENT की अलग से एक कैलकुलेशन होती है। आप जो भी कैलकुलेशन से जो भी अमाउंट बनता है, अगर आप अपनी लीव सरेंडर करते हो तो आपको वो अमाउंट मिल जाएगा। जी दोस्तों, जब भी आप एलटीसी पर जा रहे हो तो एक एलटीसी पर आप मैक्सिमम 10 दिन की जो ईएल है वो सरेंडर कर सकते हो। सरेंडर का मतलब आप समझ गए होंगे, अगर आपके पास मानो 50 ईएल है और आपने 10 ईएल सरेंडर कर दी तो 40 जो ईएल आपको बचेंगी, यानी कि 10 ईएल ना तो आप उनकी छुट्टी ले सकते हो, आप ऑटोमेटिकली वो सरेंडर हो जाएंगे। उनकी जगह आपने क्या ले लिया, एक अमाउंट ले लिया, ठीक है। और बाकी आप इस, एक इसका एक क्राइटेरिया भी होता है। पहले तो आप एलटीसी कब कब अवेल करा सकते हो। एलटीसी ऐसा नहीं है कि आप ईएल लोगे तभी ईएल ENCASHMENT है वो, सॉरी ENCASHMENT का बात कर रही हूँ मैं अभी, है ना। तो ईएल का जो ENCASHMENT है आप कब कब करा सकते हो। ENCASHMENT केवल ईएल पे होता है, अर्न्ड लीव जो होती है आपकी उस पर होता है, ठीक है। तो जो अगर आप ऐसा नहीं है कि एलटीसी पर आप सीएल लेके जा रहे हो तो ईएल अवेल नहीं करा सकते, आप ईएल कभी भी सरेंडर कर सकते हो एलटीसी पे जाते टाइम, भले ही एलटीसी के लिए आपने सीएल ली हो, आरएच ली हो, एचपीएल ली हो, आप ईएल कभी भी सरेंडर कर सकते हो, अपनी ईएल एनकैश करा सकते हो एक एलटीसी के। मैक्सिमम 10 डेज की ईएल आप एक एलटीसी के टाइम पर करा सकते हो। इसके अलावा जब भी, भी आप ईएल एनकैश करवा रहे हो, आप ईएल सरेंडर अपनी कर रहे हो, तो कम से कम सरेंडर करने के बाद आपके पास 30 ईएल होना जरूरी है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप अपनी ईएल सरेंडर कर रहे हो तो कम से कम जैसे कि आपके पास 40 ईएल हैं तो ही आप सरेंडर कर सकते हो।
इसके अलावा आप अपनी पूरी एंटायर सर्विस के दौरान, आपकी जो भी पूरी सर्विस होती है, तीस साल, बत्तीस साल, पच्चीस साल, उसमें केवल साठ दिन की जो ई एल है आप एनकैश करा सकते हो, उससे ज़्यादा नहीं। अब ई एल ENCASHMENT कैसे आपको मिलता है, उसकी कैसे कैलकुलेशन होती है, इसके बारे में आपको बताऊँगी मैं नेक्स्ट वीडियो में। इसके अलावा एक बात और, अगर आप नहीं जा रहे एलटीसी के लिए, लेकिन आप अपनी फैमिली के लिए एलटीसी अवेल करा रहे हो, तभी भी आप ई एल एनकैश कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, अब ई एल ENCASHMENT की जो कैलकुलेशन है बताऊँगी मैं नेक्स्ट वीडियो में। इसे अगर हमारी जो वीडियो है आपको पसंद आ रही है, हमारे वीडियो से जो आपके डाउट्स हैं वो क्लियर हो रहे हैं, आपको हेल्पफुल लग रही है, तो आप हमारी वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही जेन्युइन इन्फॉर्मेशन पाने के लिए जुड़े रहे हमारे चैनल Deeps Education के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।